नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम समझेंगे लोक कल्याण या फिर समाज कल्याण के बारे में, और इस विषय पर चर्चा के लिए हमारे साथ एक बार फिर डॉक्टर तुलिका शर्मा मैडम, जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं और समाज कार्य विशेषज्ञ हैं, वो हमारे साथ चर्चा में जुड़ी हैं। तो बहुत स्वागत है मैडम आपका।
धन्यवाद सर, और सभी को मेरा नमस्कार।
देखिए मैडम, BSW या MSW में समाज कार्य में एक ये टॉपिक, एक विषय आता है कि समाज कल्याण क्या है। तो समाज कल्याण के बारे में जानने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि समाज कल्याण भारत की आज़ादी के पहले से आज तक इसका स्वरूप जो है वो थोड़ा प्रोफेशनल होते आया है, इसीलिए हम इसको MSW में कहते हैं, BSW की प्रोफेशनल कोर्स हैं। तो संस्कृत का एक श्लोक अगर आप देखें तो वो ये हमें बताता है कि समाज कल्याण क्या है, और उस श्लोक ये है कि सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। मतलब ये है कि सभी सुखी हों, सभी निरोगी हों, सबका कल्याण हो, कोई भी दुखी ना हो। और समाज में जितने भी लोग हैं, जो व्यक्ति हैं, उनके सुखमय उद्देश्य, उनके जीवन में सुख हो, ऐसा उद्देश्य एक, एक अवधारणा व्यक्त की गई है इस श्लोक के माध्यम से। और दुखी तथा जो पीड़ित व्यक्ति हैं उनके कष्टों को दूर करे माँ, ऐसी जो है कामना किया गया है इस श्लोक में। तो मैडम ये तो ठीक है, समझ गए हम कि समाज में सबका विकास हो, लेकिन आपसे समझना चाहेंगे कि समाज कल्याण जो है उसमें किन बातों का, किन तत्वों का, किन चीज़ों के बारे में मेन फोकस किया गया है, उसके बारे में अगर आप थोड़ा सा एक बताएं तो।
जी, समाज कल्याण में हम देखेंगे कि मुख्यतः दो तत्व बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। पहला है व्यक्ति और दूसरा है समुदाय। इससे मतलब है कि समाज कल्याण में प्रत्येक व्यक्ति और जो समुदाय है, अलग-अलग जगह के में रहने वाले लोगों का समुदाय है, आ, एक आयु का समुदाय है, लिंग का समुदाय है, जाति का समुदाय है, तो उन समुदायों के और प्रत्येक व्यक्ति के जो हित हैं, जो आधारभूत उनकी आवश्यकताएं हैं, जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं, उनके, उनको ध्यान में रखते हुए ऐसी स्थितियों को पैदा करना जिससे उनकी आवश्यकताएं और हित की रक्षा की जा सके। समाज में प्रत्येक व्यक्ति सम्मानपूर्ण जीवन जी सके, उनका आत्मसम्मान की रक्षा हो सके और वो अपने जीवन यापन अच्छे तरीके से, सम्मानपूर्ण तरीके से कर सके। तो सम, समाज कल्याण का हम मैं जहाँ तक समझती हूँ तो यही मतलब निकलता है।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि समाज में जो एक असमानता व्याप्त है, खासकर अगर हम भारत में देखें या अलग-अलग देशों में, तो जो इनइक्वालिटी है, असमानता है और ह्यूमन डिग्निटी की जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं वो समाज कल्याण के दायरे में आता है। समाज कल्याण का जो अगर हम अर्थ समझाएं एकदम सरल सिंपल लैंग्वेज में, तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे कि किन किन चीज़ों को उसमें जो है बात किया गया है या कैसे एक डिसाइड होता है कि ये समाज कल्याण के दायरे में आएगा या नहीं आएगा?
समाज कल्याण का हम अगर अर्थ देखें तो अलग-अलग जगह जो हमारे दे अलग-अलग देश हैं, उनके विकास के रूप को देखकर, उनकी आर्थिक स्थिति को देखकर, वहाँ की परिस्थिति को देखकर, तो अलग-अलग क्षेत्रों में हम जो समाज कल्याण का स्वरूप है वो हम अलग-अलग तरीके से देखेंगे। क्योंकि जैसे अगर हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका वैसे ही विकसित देश है, है ना, वो आर्थिक रूप से भी विकसित है, सोशली रूप से भी विकसित है, तो वहाँ पे जो सम, समाज कल्याण का स्वरूप होगा, अर्थ होगा, वो अलग होगा।
तो अगर मैं इस तरह से कहूँ मैडम कि भारत में अलग-अलग राज्यों में जो लोग हैं, जो भौगोलिक परिस्थिति है, है ना, तो वहाँ पर आप देखेंगे विकास का जो स्तर है, भारत में कुछ राज्य राज्य ऐसे हैं जहाँ पे आप देखेंगे कि आर्थिक संपन्नता है, राजनैतिक सशक्तिकरण है लोगों के बीच में, शिक्षा का स्तर बहुत बढ़िया है, स्वास्थ्य का स्तर बहुत बढ़िया है। उदाहरण के तौर पर आप केरल देखें, दक्षिण भारत को देखें, गुजरात देखें आप, दिल्ली देखें आप, पंजाब हरियाणा देखें आप, तो ऐसे राज्यों में जहाँ संपन्नता है वहाँ पे आप देखेंगे कि समाज कल्याण या SOCIALwelfare का जो कॉन्सेप्ट है, जो लोगों की आवश्यकताएँ हैं मूलभूत, वो बिल्कुल अलग है।
जी।
तो उसी के हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि जो समाज कल्याण का जो जो समाज कल्याण की अवधारणा है या जो उसका अर्थ है कि समाज कल्याण के दायरे में क्या-क्या चीज़ें आएंगी, तो वो उस राज्य, उस जो है स्थिति परिस्थिति के हिसाब से डिपेंड करता है कि वहाँ पे लोगों की आवश्यकताओं के अनुसार प्रशासनिक तौर पर, सरकारी जो है वो तंत्र के तौर पे किस तरह से जो है सरकार जो है लोगों की आवश्यकताओं को पूरी कर रही है।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल सर। समाज कल्याण की परिभाषा ऐसे तो अनेक विद्वानों ने दी है, लेकिन मैं फ्राइडलैंडर की बात करूं तो तो फ्राइडलैंडर के अनुसार समाज कल्याण सामाजिक सेवाओं एवं संस्थाओं का संगठन व्यवस्था है, जिसका उद्देश्य जीवन, स्वास्थ्य तथा वैयक्तिक एवं सामाजिक संबंधों के संतोषप्रद स्तर को प्राप्त करने में व्यक्तियों एवं समूहों की सहायता करना है, जिससे वे अपनी क्षमताओं का पूर्ण विकास कर सकें एवं अपने परिवार तथा समुदाय की आवश्यकताओं के साथ सामंजस्य स्थापित कर सकें। तो ये फ्राइडलैंडर के अनुसार परिभाषा है उनकी। इसमें फ्राइडलैंडर ने मुख्य दो तत्वों पर ध्यान आकर्षित किया है। पहला है परिवार, मतलब जो परिवार है उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति, उनके मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति पर ध्यान आकर्षित किया है। दूसरा है व्यक्ति, के समाज में प्रत्येक व्यक्ति की क्या आवश्यकताएं हैं, प्रत्येक व्यक्ति को क्या चाहिए, उनकी परिस्थिति क्या है, उनकी समस्याओं का समाधान करना। तो इन दो तत्वों पर मेनली उन्होंने बात की है।
और जब हम व्यक्ति की बात करते हैं तो उसमें व्यक्तियों को ऐसा सामर्थ्य देना, उनको ऐसा सशक्त बनाना, एम्पावर करना कि वो प्रतिकूल जो अवस्थाएँ होती हैं जीवन में, उसमें वो अपने आप को सस्टेन कर सकें, सरवाइव कर सकें, प्रॉब्लम्स अपनी समस्याओं को दूर कर सकें। तो ये जो फ्राइडलैंडर की जो बहुत ही समाज में खासकर जो Sociology या फिर SOCIALWORK में जो बहुत एक्सेप्टेड डेफिनेशन है, तो उसमें इन दो तथ्यों की आपने बिल्कुल सही बात की कि परिवार और दूसरा है व्यक्ति। तो परिवार की आवश्यकताओं को ध्यान रखना है और व्यक्ति को समर्थवान बनाना है, एम्पावर करना है। और वो व्यक्ति चाहे वो महिला हो सकती है, पुरुष हो सकता है, बच्चे हो सकते हैं, दिव्यांग हो सकते हैं, या फिर आप देखें तो बुजुर्ग या सीनियर सिटीजन्स हो सकते हैं। कुल मिला के उनको सशक्त बनाना, एम्पावर करना ही एक महत्वपूर्ण जो है बिंदु यहाँ पे देखने को मिलता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये समझ में आया होगा, इस विषय पे आपकी एक समझ बन पाई होगी। तो मैडम बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने समय निकाला। Thank you very much ma'am.
धन्यवाद।